Hello दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज से हम पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का ये जो टॉपिक है वो स्टार्ट कर रहे हैं। और यहाँ पर जो सबसे पहले हम पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन पढ़ेंगे जो कि origin के थ्रू पास होती है, तो ये पेयर ऑफ straight lines का lecture one होगा। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे तो और डिटेल में आगे बढ़ते जाएंगे। शुरू में वो स्ट्रेट लाइन जो origin से पास हो रही है पेयर में, उनके जो भी डेरिवेशन है वो सब, सब हम देखेंगे। और बाद में फिर हम जो ऐसी पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन जो कहीं से भी पास होती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का हम सिंपल भाषा में मीनिंग बोले तो दो स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशन को एक ही इक्वेशन में रिप्रेजेंट करना, यह कहलाता है पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन। जैसे कि अभी हम pair of straight line passing through origin पढ़ रहे हैं, तो हम यहाँ पर दो स्ट्रेट लाइन कंसीडर कर लेते हैं जो कि origin से पास हो रही हो। सो, पहली इक्वेशन ले ली मैंने y equals to m one x और दूसरी इक्वेशन ले ली मैंने y equals to m two x। ये हमारे लिए पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन्स हो गई जो origin से पास हो रही है। कोई सी भी लाइन जो origin से पास होगी उसमें y equals to m x plus c, अगर इस फॉर्म में हम उसे कन्वर्ट करें तो जो c है उसकी वैल्यू जीरो के बराबर होगी। इस कंडीशन पे जो लाइन है वो कहां से पास होगी, origin से पास होगी। अब हमें क्या करना है, इन्हें साथ में रिप्रेजेंट करना है। तो हम इसे ऐसा लिख सकते हैं y minus m one x equals to zero और y minus m two x equals to zero. और इन दोनों ही इक्वेशन को मैं मल्टीप्लाई करूं तो लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से मल्टीप्लाई करेंगे और राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से मल्टीप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई करने के बाद हमें मिलेगा y square minus m one plus m two x plus m one m two x square equals to zero. ये यूजुअल फॉर्म होगा पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन का जो origin से पास हो रही है। अब जनरलाइज्ड फॉर्म हम देखें, देखिए वाई स्क्वायर वाली टर्म आ रही है, एक्स वाली टर्म आ रही है और एक्स स्क्वायर वाली टर्म होगी। तो इस पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का जो जनरल फॉर्म होगा, जनरल फॉर्म जो होगा वो है a x square plus twice h x y plus b y square equals to zero. ये हो गया general form pair of straight line passing through origins का।
तो क्वेश्चन में जो भी आपको इक्वेशन गिवन होगी ना, वो इस फॉर्म में गिवन होगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं ले लेता हूं two x square plus five x y plus y square equals to zero. इस फॉर्म में इक्वेशन गिवन होगी आपकी पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की। अब इस इक्वेशन का यूज करके आपको दोनों इक्वेशंस कैसे निकालनी है, लाइंस के बीच में एंगल क्या है, उनके एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन क्या होगी, उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या होगा, ये सब निकालना रहता है इस पूरे टॉपिक में। ठीक है, तो अगर आपको सेपरेट इक्वेशन गिवन है तो उससे ये फॉर्म बनाना तो आसान है, पर इस फॉर्म से आपको इंडिविजुअल इक्वेशन निकालना ये थोड़ा सा एक डिफिकल्ट टास्क होता है। तो इसके लिए हम फॉर्मुलेस डिराइव करेंगे और आ, हम एंगल निकालेंगे और एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन निकालेंगे और पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालेंगे। पर आज के लेक्चर में जो लाइन्स है इनके बीच में एंगल निकालना सिखाऊंगा और कंडीशन कब वो लाइंस परपेंडिकुलर होगी, कब वो लाइंस पैरेलल होगी, वो हम सीखेंगे आज इस लेक्चर में। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, ये वाली जो इक्वेशन है, कौन सी वाली, ये वाली, इसको इस फॉर्म में लेके आते हैं, इस इक्वेशन को इस फॉर्म में लेके आते हैं। तो हम इसे लिख सकते हैं y square plus twice h, sorry यहाँ पर एक मिस्टेक है, यहाँ पर y वाली टर्म मैंने नहीं लिखी है ना, y वाली टर्म आएगी, y square minus m one plus m two x y plus m one m two x square. ठीक है, अब ये बिल्कुल करेक्ट है। तो ये जो जनरल फॉर्म है उसको हम इस फॉर्म में लाएंगे। So y square plus twice h x y by b plus a by b x square equals to zero. अब यहां पर देखिए एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो हो जाएगा ए, एक्स वाई का जो कोफिशिएंट है वो होगा टू एच और वाई स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो हो जाएगा बी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हमारे पास ये इक्वेशन है, तो यहाँ से हम क्लियरली लिख सकते हैं कि ए की वैल्यू है टू के बराबर, एच की वैल्यू है फाइव बाई टू के बराबर और बी की जो वैल्यू है वो है वन के बराबर। ये ए, बी और एच, ये तीनों वैल्यूज हम इजीली निकाल सकते हैं और आगे जो भी रिजल्ट हम डिराइव करेंगे वो ए और बी एच के टर्म्स में ही होंगे, क्योंकि ये सब हम इजीली निकाल पाएंगे। ठीक है, तो इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को हम कंपेयर करें तो यहाँ पर सम ऑफ रूट्स और आ, मतलब सम ऑफ स्लोप्स और प्रोडक्ट ऑफ स्लोप्स ये निकाला जा सकता है। तो m one plus m two इसको हम कंपेयर करें, मतलब जैसे एक्स वाई का जो कोफिशिएंट है, अगर ये दोनों इक्वल है तो एक्स वाई का इधर का कोफिशिएंट और इधर का कोफिशिएंट सेम होना चाहिए। So m one plus m two ये बराबर होगा minus twice h by b के और एम वन एम टू ये बराबर हो जाएगा ए बाय बी के।
ठीक है, अब दो लाइंस के बीच में अगर ये दो लाइन मैंने कंसिडर करी, इसके बीच में मुझे एंगल निकालना है, तो ये जो एंगल है टेन थीटा, ये बराबर होता है m one minus m two upon one plus m one m two. ये एक्यूट एंगल की बात कर रहे हैं हम। Tan theta is equals to m one minus m two upon one plus m one m two, और इसका मॉड ले लेते हैं हम। अब ये एंगल निकालने का जो फॉर्मूला, इसमें बस एक दिक्कत हमारे पास आ रही है कि हमें m one plus m two की वैल्यू पता है और m one m to की वैल्यू पता है। अब यहाँ पर देखिए m one minus m two की वैल्यू चाहिए और m one m to की वैल्यू चाहिए, तो m one minus m two हमें निकालना पड़ेगा। उसके लिए हम इक्वेशन यूज करेंगे m one minus m two का square is equals to m one plus m two इसका square minus four m one m two. इस इक्वेशन का यूज करके हम m one minus m two की वैल्यू निकाल सकते हैं। ठीक है, तो m one minus m two is equals to under root of m one plus m two इसका square minus four m one m two, और वैल्यूज हम पुट कर दें तो m one plus m two की वैल्यू ये है, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगा four h square by b square और माइनस फोर, और m one m to की वैल्यू है a by B के बराबर, तो यहाँ पर आ जाएगा a by B. ठीक है, अब थोड़ा सा क्या मुझे स्पेस की ज़रूरत है, तो मैं ये जनरल फॉर्म ये ये मैं रब कर देता हूँ। तो जो जनरल फॉर्म है वो मैंने यहाँ पर लिख दिया है। m one minus m two की वैल्यू हम इसके थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें तो m one minus m two ये बराबर आ जाएगा twice of under root of h square minus a b upon b के। और ये जो फॉर्मूला है जो कि एंगल लाइंस के बीच में एंगल निकालने के लिए यूज में आता है, उसमें हम वैल्यूज पुट कर दें, किस किस की value, m one minus m two की और एम वन एम टू की, तो हमें मिलेगा यहाँ पर twice of under root of h square minus a b by b upon one plus m one m two, तो one plus a by b. और जब इसे हम पूरा सिंप्लीफाई कर लेंगे तो हमें मिलेगा twice under root of h square minus a b upon a plus b. ये हमारे पास एंगल निकालने के लिए फॉर्मूला आ गया कि इसकी मदद से हम जो लाइन से उनके बीच में एक्यूट एंगल निकाल सकते हैं। अब जैसा मैंने आपको शुरू में बताया था कि जो इक्वेशन है वो आपको किस फॉर्म में गिवन होगी, तो उससे आप h, a और b की वैल्यू निकाल सकते हैं, वो वैल्यू डायरेक्टली इसमें पुट करें और एंगल निकाल लें दोनों लाइंस के बीच में। तो ये तो फॉर्मूला हो गया एंगल्स के लिए। अब कंडीशंस देखते हैं कब लाइंस पैरेलल होगी या कब लाइंस क्या होगी, परपेंडिकुलर। तो ये नीचे वाला अब हमारा पार्ट कुछ काम का नहीं है, तो ये मैं रब कर देता हूं।
और सिस्टमेटिकली जैसे मैं पढ़ाते जा रहा हूं वैसे आप लिखते जाइए। तो यहां पर जब लाइंस पैरेलल होगी, when lines are parallel, उस कंडीशन में जो tan theta है इसकी वैल्यू होगी जीरो के बराबर। लाइन पैरेलल है तो उनके बीच में जो एंगल है वो जीरो डिग्री के बराबर होगा, तो tan zero degree की वैल्यू होती है जीरो। ठीक है, तो यहां से हमें मिलेगा zero equals to twice under root of h square minus a b upon a plus b, और इसको हम पूरा सिंप्लीफाई करें इस, इस इक्वेशन को तो हमें मिलेगा h h square equals to a b, क्योंकि ए प्लस बी को यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पे भेज दीजिए जीरो हो जाएगा, स्क्वायर कर दे दोनों साइड, फिर h square equals to a b, आपको फाइनल रिजल्ट मिलेगा। ये आ गई आपके पास condition condition for parallel lines. अगर लाइन पैरेलल होगी तो एच स्क्वायर किसके बराबर होगा, ए बी के बराबर। अब दूसरी condition, when lines are perpendicular, lines perpendicular है तो उनके बीच में जो एंगल है वो नब्बे डिग्री के बराबर होगा, और tan ninety जो है ये होता है not defined, या इसको हम बोल सकते हैं इनफाइनाइट। ठीक है, तो परपेंडिकुलर की कंडीशन कैसे निकाली जाए, तो हम क्या करेंगे, रेसिप्रोकल ले लेंगे। क्या रेसिप्रोकल लेंगे, one by tan ninety equals to a plus b upon twice of under root of h square minus a b. इससे हमारे पास कंडीशन मिल जाएगी। अब टेन नाइन्टी क्या होता है, इनफाइनाइट, और वन बाई इन्फिनिटी क्या होता है, जीरो। तो यहां से हमें मिलेगा zero equals to a plus b. ये हमारे पास आ गई condition condition for perpendicular lines. Parallel lines की भी कंडीशन हो गई, परपेंडिकुलर लाइंस की भी कंडीशन हो गई। अब परपेंडिकुलर लाइंस में एक और कंडीशन देखिए। अब ये ए और बी तो कोई सी भी, जैसे ए टू है तो बी माइनस टू होगा, ए वन है तो बी माइनस वन होगा, पर एक केस ये भी हो सकता है कि ए भी जीरो हो और बी भी जीरो हो, तो ये कौन सी पेयर ऑफ लाइन को रिप्रेजेंट करेगा। देखिए जनरल फॉर्म क्या है, a x square plus twice h x y plus b y square equals to zero. अब ए भी जीरो बी भी जीरो, तो इक्वेशन क्या मिलेगी अपन को, twice h x y equals to zero, मतलब x y equals to zero. और ये ये पेयर ऑफ लाइन किसकी इक्वेशन है, ये कोऑर्डिनेट एक्सिस की इक्वेशन है टू डायमेंशन प्लेन में। जब मैं ये कोऑर्डिनेट प्लेन बनाता हूं तो ये होती है एक्स एक्सिस, ये होती है वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस की इक्वेशन क्या होती है, y equals to zero, y axis की इक्वेशन क्या होती है, एक्स इक्वल्स टू जीरो। और इन दोनों के बीच में एंगल कितना रहता है, नाइंटी डिग्री एंगल रहता है।
तो a भी जीरो बी भी जीरो, तो ये हमको इक्वेशन किसकी देती है, कोऑर्डिनेट प्लेन की, कोऑर्डिनेट एक्सिस की देती है, कोऑर्डिनेट एक्सिस की इक्वेशन, एक्स एक्सिस की और वाई एक्सिस की, और दोनों क्या रहती है एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर। तो ये तो हो गया एंगल कैसे निकाले लाइंस के बीच में, पैरेलल की क्या कंडीशन होगी और परपेंडिकुलर की क्या कंडीशन होगी। अब अगर हमारे पास pair of straight lines given है तो इक्वेशन कैसे बताएं इंडिविजुअल लाइंस की, और यहां पर केस वही है कि जो लाइन है वो कहां से पास हो रही है, origin से पास हो रही है। तो अब यहां पर मुझे स्पेस की जरूरत है, तो इतना ये पार्ट में रब करने वाला हूं। आप ये फॉर्मूला लिख लीजिए, ये एंगल निकालने का फॉर्मूला है, और ये कंडीशन लिख लीजिए कि पैरेलल की क्या कंडीशन होगी, परपेंडिकुलर की क्या कंडीशन होगी, और ये जो special case a equals to zero b equals to zero, ये कौन सी पेयर ऑफ लाइन को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, ये इक्वेशन हमें तब मिलेगी जब a बराबर जीरो के और b बराबर जीरो के। तो इतना पार्ट मैं अब रब करने जा रहा हूं। तो सिंपल सी बात है, इक्वेशन हमें इसी फॉर्म में गिवन होगी, a x square plus twice h x y plus b y square equals to zero, और इसमें से हम इस इक्वेशन को b से डिवाइड कर दे तो हमें क्या मिलेगा, y square plus twice h x y by b plus a by b x square equals to zero. अब इस इक्वेशन को, इसी इक्वेशन को हम एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दें तो हमें क्या मिलेगा, y by x का whole square plus twice h by b, और यहाँ पर आ जाएगा y by x, x square से डिवाइड करा ना, plus a by b equals to zero. अब ये हमारे पास क्या बन गई, एक क्वाड्रेटिक बन गई। किसके टर्म्स में क्वाड्रेटिक बन गई, y by x के टर्म्स में क्या बन गई, क्वाड्रेटिक बन गई। और इस क्वाड्रेटिक के रूट्स निकाले जा सकते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्मूला यूज करते हैं। So y by x equals to क्या फॉर्मूला होता है, minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. अगर आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो a x square plus b x plus c equals to zero, तो माइनस बी ये वाली जो टर्म है, मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन के कंपैरिजन में मैं बता रहा हूं, मतलब कोफिशिएंट्स के टर्म्स में ना। तो अगर आपके पास इक्वेशन ये है x square plus b x plus c equals to zero, तो यहाँ पर जो रूट्स होंगे x equals to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a, ये रूट्स निकालने का फॉर्मूला, ये यही फॉर्मूला हमको यूज करना है क्योंकि ये जो क्वाड्रेटिक बन गई है एक y by x में क्वाड्रेटिक बन गई है। So minus of twice h by b plus minus under root of b square, मतलब ट्वाइस एच बाई बी का स्क्वायर, सो हमें मिलेगा four h square by b square minus four a by b upon two.
इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर ले हम। So y by x is equals to minus twice h by b plus minus, यहाँ हमें मिलेगा twice under root of h square minus a b upon b. और यहाँ से अब हम इक्वेशन लिख सकते हैं। एक इक्वेशन प्लस साइन के साथ में हो जाएगी और दूसरी इक्वेशन किसके साथ में हो जाएगी, माइनस साइन के साथ में। तो इक्वेशन मैं लिख रहा हूँ, पहली इक्वेशन हो जाएगी y by x is equals to minus twice h plus twice under root of h square minus a b upon b. ये पहली इक्वेशन हो गई। दूसरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, y by x equals to minus twice h minus twice under root of h square minus a b upon b. ये आ गई इंडिविजुअल लाइंस, दोनों लाइंस की इक्वेशन यहाँ पर हम लिख सकते हैं। और यहाँ जैसे मैं आपको शुरू में ही बता चुका हूँ कि ए, बी और एच ये तो आप शुरू में ही निकाल लेंगे पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन देखते से ही। origin से पास होने वाली जो पेयर ऑफ लाइंस है उसकी इक्वेशंस में से आप ए, बी और एच डायरेक्टली निकाल लेंगे। वो सब वैल्यूज ही आपको पुट करनी है यहाँ पर, इसमें भी एच, ए और बी की वैल्यू पुट करनी है और दोनों लाइंस की इक्वेशन निकल जाएगी। ठीक है, तो ये हो गया कि पेयर ऑफ लाइन से इंडिविजुअल लाइंस की इक्वेशन कैसे निकाला जाए। और जो मैंने आपको जैसा शुरू में बताया था कि यहाँ पर हम इक्वेशंस देखेंगे, उनका रिप्रेजेंटेशन देखेंगे, एंगल निकालना सीखेंगे, condition of parallel lines, condition of perpendicular lines, ये सब पूरा मैंने इस वीडियो में डिस्कस करा। नेक्स्ट वीडियो में हम एंगल बाइसेक्टर की equation, pair of straight line की इक्वेशन लिखना सीखेंगे। जो लाइंस origin से पास हो रही है उनका जो एंगल बाइसेक्टर की जो इक्वेशन होगी वो हम उसका डेरिवेशन देखेंगे। Okay, so I hope that this video will be helpful for you all. और आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल प्रेस करें ताकि जैसे नया वीडियो अपलोड होए आपको तुरंत उसकी इंफॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.